Hello everyone, कैसे आप सब, आज हम लोग पढ़ेंगे, मेरी मा, Class 6, New NCRT, Malhar Hindi का Part 6, मेरी मा, देखते हैं, कौन सी कहानी, कैसी कहानी, पहले हम इसका chapter कर रीडिंग करेंगे, साथ इसके सब्धार्त भी जानेंगे, और next Part 2 में, हम इसके प्रेशन उत्तर देखेंगे, और Part 3 में, जो भी extra question बन सकते हैं, जैसे कि MCQs, important question answer, एक तरह से आप वक्षीट कह सकते हैं, तो वो पूरी वक्षीट में, Part 3 में, सॉल्व करवाँगे, तो चलिए, फटाफट से हम पहले, सब्धार्त देख लेते हैं, जो भी नए-नए सब्धार्त है, कठिन, पहला सब्धार, हौन हार, हौन ह होते हैं, जो भावी होते हैं, अच्छे लच्छणों वाले होते हैं, उन्हें बोलते हैं हम हौन हार, गजब, गजब मीज, कमाल, कमाल, ओके, यहां पर दूसरा आए, आधिपत्य, प्रभुतत्य, अधिकार, यह आधिपत्य का है, प्रभुतत्य या फिर अधिकार, तीसरा आत्म कथा अपनी जीवन की कथा जब भी कोई व्यक्ति अपनी स्वयम जीवन की कथा लिखता है आत्म कथा या फिर किसी और की जीवन की कथा लिखता है या आत्म कथा प्रकाशित जो छाया या प्रचलित किया गया हो तो प्रकाशित जैसे कोई न्यूज वाले कोईसी पकाषिaupt करतें न, चापा छापा चापते हैं, तो उसको बोलते हैं प्रिकासे। अंस भाग, अन्रोद, याचना करना, शद बेवहार, सदाचार या अच्छा बेवार, संकल्प, निश्य या प्रतिग्या, हस्ताचर सिगनेचर होता है या हस्त खत भूल सकते हैं सिगनेचर भी खारिज आ स्वीक्रित जिससे भी स्वीकार नहीं कहा है आचरण, बेवहार, नितांत, एक दम या बिल्पुल इस भी नितांत अकेले तो बिल्पुल अकेले प्रवंद, विवस्ता, अच्छर, बोध, अच्छर को बोध, ग्यान, देवनागरी, भारत की प्रिशिद लिपी, जिसको देवनागरी गोलते हैं, बार्तलाप, बाचीत, निर्वाह, गुजारा, प्राणदंड, मृत्युदन, उत्रण, तरण से मुक्त, जब भी हम किसी भी कर्ज से मुक्त होते हैं, तो उसको बोलते हैं उत्रण, तरण से मुक्त, आवणिय, जिसका बार्णना किया जा सके, लगन साथ जुडा हुआ या फिल लगा हुआ, श्रिय, यश, तारना, दंड देना, द्रिस्टा, द्रिस्टा पूर्ण, उदंडता, परिडाम, नतीजा, श्रदेव, हमेशा, जो भी मुझे सब्द लगे वो मैंने सारे समें सब्धार्ट में डाले हैं, चलिए, सांतोना, सांतोना होता है धांडस बनाना या तसल्दी देना, उज्वल, उज्वल चमकीला कोई चीज होती है, दीपती में एक बोल सकते हैं, बिचलित आइस्थिर, चलिए, अब हम चलते हैं अपने पार्ट की तरफ, सबसे पहले इस पार्ट को पढ़ने से पहले हम लेखक का पर्चे लेगे, लेखक के बारे में जानेंगे कि इतिस लेखक ने लिखने हो इस कव्दा में क्या है, जिससे इस कहानी को पढ़ने में और समझने में हमें आसान करांतिकारी बीरों से अपना बल जो अंग्रिज लोग थे उनसे करांतिकारी लड़ रहे थे सर्फरोसी की तमन्ना जैसे तराना लिखने बाले राम प्रशाद बिस्मिल भी उनी करांतिकारियों मैंसे एक थे तो यह जो लेखाक है जिनकी कहानी है वो किसकी है राम- उन के पास जो असादर नहीं थी राम पृष्यार बिसमे survivors hani अच्छे कभी और लेखक भी थे उन्होंने अनेक पुस्तके लिखी जिन मैं उने उनकी आत्मकता काफी चर्चित रही मों उनकी आत्मिकथा का ही अंस है, तो उन्होंने खुद की अपने एक आत्मिकथा लिखी है, जिसमें से एक छोटा सा अंसमीस भाग, छोटा से एक भाग मेरी मा निकाल के, आपको इस पार्ट में पढ़ाया गया है, आपके इस चेप्टर में, तो इनकी जो लेखक की है, वो इनका जन्म 1897 को, 1927 को इनकी मृत्य हुई है, यह जन्म डेट होती है, यह मृत्यू डेट होती है, चलिए, और आप इनकी जो फैमस है, जो सबसे अच्छी, अच्छी क्या फैमस कह सकते हैं, सर्फरोसी की तमन्ना देखना, यह आप लोगों जाता सुनी होगी, तो यह इनकी फैमस है, जैसे तराना लिखने वाले रामपरिशाद, यह दोती ने इनकी बताई देए, आप लोगों को लेखक का परच्छा यादोना चाहिए, चलिए, अब हम चलते हैं, जानने वाले कहते थे, योग बहुत थे, जानने वाले कहते थे, कि यदि किसी और जगह, या किसी और देश, या किसी और समय पैदा होई होते, तो सेना आप द्यच्वनते, जानने माले मतलब जो उनके आसपास रहते होंगे, जो उनको जानते होंगे, है कि हमारे देश के प्रिशिद शुचन्तिता सेनानी भगत्सींग के बारे में तो यह किसका कहना था? भगत्स प्रिशच बन सकता है कि जो समय पेदा ना होते तो कुछ और सेना देच होते हैं किस ने कहा था? भगत्सींगुने Rahm Prishasad बिस्मिल का जन्म जब हुआ उसमय अंग्रेजों ने उन्हें जेल भेज दिया और फांसी की सजा दे दी जेल भी भेज दिया और फांसी की सजा दे दी जेल में भी उन्होंने अंग्रेजों के अनेक अत्याचार सहे जेल में रहते रहते ही उन्होंने चोरी छिपे अपनी आत्मे कथा लिखी चोरी छिपे प्रिकासिद भी करवा दिया, इसका नाम रखा गया निज जीवन की एक छटा, तो उनके आत्मकता कि जो टाइटल था वो क्या रखा गया, नाम निज जीवन की एक छटा, इस पुस्तक ने अंगरीजों के खोश उड़ा दिये, लोहों में अंगरीजों के वुरुद, और वो इतनी प्रिछलित हो गई है, सब लोगों ने पड़ी है, तो जो समाज में उनके प्रति, अंग्रेजों के प्रति क्या है, वो सारी बता गए कि अंग्रेज कितना अत्याचार कर रहे हैं, तो भाई, अब सपोर्ट तो किसको मिलेगा, विस्मिल को ही मिलेगा न, इस आत्मक लोगों को प्रेरित करती है, क्या आप भी उनकी आत्मकता को पढ़ना चाहते हैं, क्या हां, हां तो यह प्रस्तूत है उसी आत्मकता का एक अंस, अब हम लोग उनकी आत्मकता का एक छोटा सा भाग पढ़ने जा रहे हैं, लखनव कांग्रेस में जाने के यह मेरी बड़ी विरोध करते रहें, किन्तु माता जी ने मुझे खर्श दे ही दिया, उसी समय सहाजापुर में सेवा समती का आरम हुआ था, मैं बड़े उत्सा के साथ सेवा समती में सयोग देता था, पिता जी और दादी जी को मेरे इस प्रकार के कार अच्छे ना लगते थे, किन्तु द सेवा समती का आरम हुआता चली, माता जी मेरी उत्सा भंग ना होने देती है, जिसके कारण उन्हें अकसर पिता जी की डाट फटकार और दंड शहन करना पड़ता था, जब भी आपके माँ आपकी साहिल नेती कोई वात उती है, तो पिता जी की डाट फटकार में तो बास् स्री शौम देव जी की कृपाओं कई हाई प्रणाम है, याद रखेगा इनके गुरू का नाम क्या बताये गया है, शौम देव जी, दादी जी और पिता जी मेरे विवा के लिए बहुत अंग्रोध करते, किन्तु माता जी यही कहती कि सिच्छा पार चुकने के बाद ही वि माता जी के पुद्सवान ततश्द विवार ने मेरे जीवन में वह द्रड़ता उत्पन की कि कि किसी आपत्य तदा संकट में आने पर भी मैंने अपने शंकल्प को ना ज्या गया, अब देखी कौन सा संकल्प है, एक समय मेरे पिताजी दीवानी मुकदमे में किसी एक किसी पर दावा करके बकील से कह गए थे कि जो काम हो वह मुझसे करा लेना, कुछ आवशक्ता पढ़ने पर बकील सहाब ने मुझे बुला भेजा और कहा कि मैं पिताजी के हस्ताचर बकालत नामे पर कर दूँ, देखे बोड़ रहा है कोई तीसरा परसन कि आप अपने पिताजी कि इस ताचर पापा के हस्ताच सिगनेचर यहां कर दीजिए, मैंने तुरंत उत्तर दिया कि ए तो धरम विरोध होगा, इस प्रकार का पाप में कदापी नहीं कर सकता, वकील सहाब ने बहुत समझाये कि मुकदमा खारिज हो जाएगा, किन्तु मुझ पर कुछ भी प्रवा साजापुर आई थी, अब यह अपनी माता जी के वारे में बता रहे है, कि जब उनकी माता जी का विवा हुआ था, तब वो 11 वर्ष की थी, उस समय वह है, नितांत असिच्छित एक ग्रामीर कन्या के समान थी, नितांत मतब बिल्कुल सिच्छित नहीं थी, बिल्कुल भी सिच्छा दी, ग्रहकार घर के काम, किस को? दादी जी की बहन को, थोड़ी दिनों में माता जी ने घर के सब कामकाज को समझ लिया, और गोजन आदी का ठीक ठीक प्रवंद करने लगी, मेरे जनम होने के 5 या 7 वर्ष वाद उन्होंने पढ़ना हिंदी पढ़ना आरम किया, देखे, उनका जनम भी हो गया, रामपिशा विस्विल जी का, आप हिंदी, उनकी माता जी हिंदी पढ़ना सीख रहे हैं, शौफ उन्हें खुद ही पैदा हुआ था, मोहली की सकी सहीली जो घर आया करती थी, सकी सहीली जो आसपास की लड़किया होती फ्रेंज बन जाती त परिश्रम के फल से थोड़ी दिनों में ही वह देवनागरी पुस्तिकों का अजियन करने लगी, देवनागरी में हिंदी, जो भारत की हिंदी की लिपी है, मेरी बेहनों को छोटी आयू मैं माता जी ही सिच्छा दिया करती थी, जब से मैंने आरे शमाज में प्रवेस किया ह माता जी से खोब बारतलाब होता है, उस समय की अपेच्छा आव उनके विचार भी कुछ उदार हो गए है, पढ़ने के बाद हमारे विचार काफी अलग हो जाते हैं, यदि मुझे ऐसी माता ना मिलती तो मैं भी अतिसादरन मनुष्यों की भाती संसा चक्र में फसकर जीव मैं भी उन्होंने मेरी वैसी ही सायता की है, जैसे मेजनी को उनके उनकी माता ने की थी, ये मेजनी, इजनी सब्द सायद मैंने शबधार्त में नहीं डाल पाया, कोई नहीं, मैं अभी नी थो, आगे चलते वर्टाती हूँ, माता जी कर सबसे बड़ा आदेश मेरे लिए य नहीं था कि किसी की प्राण हानी ना हो, उनका कहना था कि अपने सत्रू को भी कभी प्राण दंड न देना, मतलब मृत्यु दंड नहीं देना, उनकी इस आदेश की पूर्थी करने के लिए मुझे मजबूरन दो बार अपनी प्रतिग्या भंग करनी पड़ी, जन्मदात्री इस जीवन में तो तुम्हारा त्रड उतारने का प्रतिण करने का भी अबसर ना मिला, त्रड जो कर्ज होता है मांगा हो, इस जन्म में तो क्या, यदि मैं अने जन्मों में भी सारे जीवन प्रतिण करू तो भी तुमसे उत्रड नहीं हो सकता, उत्रड उत्र में तुम्हा मुझे जीवन की प्रत्य घटना का इस्मरण है कि तुमने जिस प्रकार अपनी देवाणी का उपदेश करके मेरा सुधार किया। तुमारी दया से ही मैं देश शेवा में सनलगन हो सका। धार्मिक जीवन में भी तुमारी ही प्रत्सान ने सायता दी। जो कुछ सिच्छा मैंने ग्रहड की उसका भी श्रय तुम ही को जाता है। तो अपना जो भी कुछ है ना पूरी जीवन का पूरा श्रय को दे रहे हैं अपनी मा को दे रहे हैं। कि जो भी कुछ तुमने कि मेरी जिंदिगी में हुआ इतना अच्छा मेरी लाइफ है वो सब तुमारी वैसे। जिस मनोहर रूप से तुम मुझे उपदेश करती थी। उसका इसम्रण कर तुम्हारी मंगल मही मूर्ती का ध्याना आ जाता है। मंगल मही मतब वो एक इमिजिनेशन कर रहा है कि अच्छी मूर्ती अपनी मा को मूर्ती की तरह मान रहे हैं। और मस्तक जुक जाता है। तुम्हे यदि मुझे तारना भी देनी हुई तो बड़े इसने से हर बात को समझा दिया। तारना डाणफट कारना यदि मुझे द्रस्टा पूर्ण उत्तर दिया तब तुमने प्रेम भरे शब्दों से यही का कि तुम्हे जो अच्छा लगे वै करो। किन्तु ऐसा करना ठीक नहीं। इसका प्रेडाम अच्छा ना होगा। जीवन दात्री तुमने इस सरीर को जनम केवल पालन पोशन ही नहीं किया बल्कि आत्यात्मिक धार्मिक और सामाजिक उन्नती मैं तुम्हे मेरी सदेव शाहिक रही। जन्म जन्मांतर परमात्मा ऐसी माता ऐसी ही माता दे। एक मा पालन पोशन नहीं करती आपका आत्मिक धर्मात्मिक सामाजिक धार्मिक जो भी कुछ होता है सब हम मा से ही सीखते हैं। कोई कस्ट अन्वव ना कीगा। इस संसार में मेरी किसी भी भोग विलास तता एश्वर की इच्छा नहीं। कोई भी आराम होता है ना से वह बोलते हम यह चीज लेंगे या फिर कोई चीज की इच्छा करेंगे। तो ऐसे उनके कोई इच्छ ही नहीं नहीं है। केवल एक इच्छा है। वह है कि एक वाश्रद्धा पूरवक तुम्हारे चरणों की शेवा करके अपनी जीवन को सफल बना लेता। बोचाते हैं कि मैं अपनी मा की शेवा करूँ। किंतु यह इच्छा पूर होती नहीं दिखाई देती। क्यों? क्योंकि वह जेल में आत्मकता लिख रहे हैं और उन्हें क्या है? फासी सुनाई जा चुकी है। तुम्हें मेरी म्रत्यों की दुख भरी खवर सुनाई जाएगी। मा मुझे विश्वास है कि तुम्हें यह समझ कर धहर धारन करोगी कि तुम्हारा पुत्र माताओं की माता या भारत माता की शेवा में अपने जीवन को बली देवी की भैट कर गया। और उसने तुम्हारी को कलंकित ना की। अपनी प्रतेग्या पर दर रहा। जब स्वधीन भारत का इतिहास लिखा जाएगा तो उसके प्रष्ट पर उज्वल अच्छरों में तुम्हारा भी नाम लिखा जाएगा। गुरु गोविन्द शेंग जींगी धर्म पतनी ने जब अपने पुत्रों की मरत्यूं की ख़वर सुनी तो बहुत प्रुशन हुई थी। यह Guru Govin Singh, उनकी बारें बताया जारा है, तो Guru Govin Singh, उनकी जो पतनी थी ना, उनके पुत्रों की, उनके बेटों की, उनके बच्चों की व्रत्यों की ख़वर सुनाई दे तो बहुत खुश होई थी, वो क्यों, कौई एक स्कुष होता है अपने बच्चों इमद में नहीं, लेक हिर्दय किसी प्रिकार बिचलित ना हो, यह गोलना है, जर्मदात्री अपनी मां से वर दो की, वर दो मतलब मुझे ऐसा बर्दान दो, कि जब मुझे फांसी लगे, जो मेरा नतिन समय आ जाए, तो उसमें मेरा हिर्दय बिचलित ना हो, इक दम से मैं डर ना जाओ, डर से सम समझे, तुम्हारे चरण कमलों को प्रणाम कर, मैं परमात्मा का इसमर्ण करता हूँ, सरीत त्याग करूँ, मतलब मैं, जब मुझे फांसी हो, तो मैं तुम्हारे पैरों का ध्यान करूँ, और परमात्मा भगवान का ध्यान करके सरीत त्याग करूँ, किसकी है, हराम बिसमेलने चलिए, इसके NCRT के जो भी कुशन अंसर है, सब पर्चे हमने पढ़ लिया है, वह हम पार्ट 2 में करेंगे, पार्ट 3 में हम बर्कशीट एक तरह से सॉल्व करेंगे, अगर आप लोग चैनल पे नए हैं, तो लाइक किजिए, किजिए, सबस्क्राइब कीजिए, थैंक्स फो वाइचिंग, बाइबाइ